Hello students, today I am going to explain you lesson 1 sentences sentences means वाक्य है, हिंदी में हम इसको वाक्य बोलते हैं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं complete sentences I run, I run two meals, I run two meals every day ये complete sentences हैं, ठीक है, कि मैं दौरती हूँ, मैं दो मिल दौरती हूँ मैं daily, रोजाना, दो मिल दौरती हूँ, ठीक है, ये complete sentences है Let's learn, sentences is a group of words that make sense जब भी हम sentence बनाते हैं या लिखते हैं, तो हमें हमेशा इन तीन चीजों का ध्यान रखना चाहिए सबसे पहले कि उसका कोई meaning निकल कराना चाहिए means words जो है, ठीक है, उनको इस proper way में place करना चाहिए जो शब्दों का जो समू होता है, उसको इस proper way में place करना चाहिए कि उसका कोई अर्थ निकल करा है, कुछ वो meaningful हो ठीक है, meaningless ना हो और secondly, जो हम sentence लिखते हैं, while you are writing a sentence, always remember, first letter is always capital और sentence starts with a capital letter sentence हमेशा, जब हम start करते हैं, लिखते हैं, तो उसका first letter हमेशा capital होता है a sentence always end with a full stop और sentence की last में हमेशा हम full stop लगाते हैं ठीक है, full stop, like this, full stop, जैसे यह dot है, यह हम बोलता है, full stop sentence की end में हम हमेशा full stop लगाते हैं, तो यह इन तीन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखता है ठीक है, कि first letter हम हमेशा capital लिखेंगे, last में हमेशा full stop लगाएंगे और उस words को हम इस तरीके से properly place करेंगे, कि उसका कोई meaning हो, meaning निकल कर आए, ठीक है वो meaning less ना लगे complete sentence, I run, this is the simple sentence, यह एक simple sentence है, ठीक है, जिसमें की I subject है और verb run है mostly sentences में जो main characteristic होती है, वो होता है subject और verb, ठीक है, incomplete sentences incomplete sentences या तो कि वो incomplete है, मतलब अधूरे हैं, या फिर उनका कोई meaning नहीं होता है, वो senseless होते है an incomplete sentence does not make a sense, ठीक है, उसका कोई meaning नहीं हो या, जैसे कि next आपको दिया example, two meals, अब इसमें सरफ लिख दिया है two meals, लेकिन यह बताया नहीं है, कि वो किस चीज के बारे में हो रही है, कि दो मिल चले हैं, भागे हैं, या किसी का रास्ते का वो point बताया है, तो यह क्या है, इसका कोई sense नहीं बन रहा है, ठीक है, तो जो हम sentence जो भी बनाते हैं या लिखते हैं, तो हमें इस चीज को ध्यान में रखना है, ठीक है, कि उसका कोई meaning हो, meaning निकल कर आए, ओके, thank you